गर्मियों के दिन थे एक सेर अपने कुफा से बाहर निकला, वे बहुत बूका था, बाहर निकल कर उसने देखा कि एक खरगोश का बच्चा वहां पर गूम रहा था, लेकिन उसे देखकर उसने सोचा कि इससे तो मिरा पेट नहीं बरेगा, तब ही अचानक उसे वहां पर एक हिरन देखाई दिया, वे हिरन का पीछा करने लगा, अब हिरन उसके आगे-ागे दोड़ रहा था और सेर उसके पीछे, लेकिन हिरन की जान का सवाल था, इसलिए हिरन ने अपनी रफ्तार इतनी बढ़ा दी कि वे सेर को भहुत पीछे छोड़ गया, और वहां से भाग गया सेर अब बहुत जादा ठक चुका था, इसलिए वे वह वहां पर रुख गया, रुखने के बाद सेर ने सोचा कि हिरन तो पकड़ में नहीं आया, कोई बात ने, खरगोस के बच्चे को खाकर ये अपनी थोड़ी सी भूख सांत कर लेता हूं, इसलिए वह जल्दी जल्दी वापिस जाने लगा, ताकि खरगोस के बच्चे को पकड़ कर उसे खा सके, लेकिन जैसे ही वो वापिस अपनी गुफा के पास पहुंचा, तो उसने देखा कि खरगोस का बच्चा भी वहां से जा चुका था, अब सेर के पास पस्तावे के अलावा कुछ नहीं था, ये किसी ने सही कहा है दोस्तों, आपके पास जो कुछ भी है, जितना है, उसी में सबर रखो,